नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को English grammar part of speech case का हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में डिफिनेशन बताऊंगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें। तो दोस्तों, केस को हम लोग हिंदी में कारक कहते हैं। The case of a noun और pronoun describes whether the person of object in consideration is the subject of the sentence or it is object. Noun या प्रोनाउन का केस यह बताता है कि वह किसी वह व्यक्ति या वस्तु वाक्य में कर्ता सब्जेक्ट की भूमिका में है या कर्म ऑब्जेक्ट की। Third case also elaborates on the ownership of something. एक तीसरा केस भी होता है जो वाक्य में मालिकाना संबंध की जानकारी देता है। Depending on the use of the noun और pronoun in a sentence it can also be classified into one of the following case cases. वाक्य में अपने उपयोग के आधार पर संज्ञा को निम्नलिखित तीन में से एक केस में वर्गीकृत किया जा सकता है। Nominative case, accusative case, possessive case, possessive case. When a noun or a pronoun is used as a subject of a verb, it is in the nominative case. जब किसी संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य में उपयोग कर्ता के रूप में किया जाता है तो उसे Nominative case का दर्जा दिया जाता है। The noun is said to be in the accusative case if it is used as the object of a verb in the sentence. जिस संज्ञा का उपयोग क्रिया के कर्म के रूप में किया गया हो उसे एक्यूसेटिव केस का होना कहा जाता है। For example, Ram drove the car. इस वाक्य में राम कर्ता की भूमिका में है और कार कर्म की, इसलिए राम को राम का रूप Nominative case है और कार का accusative case. The car was driven by Ram. इस वाक्य में राम कर्म की भूमिका में हो गया है, कार कर्ता की, इसलिए कार का रूप Nominative case है और राम का accusative case.
When the noun denotes ownership or possession possession is said to be in the possessive case. जब किसी संज्ञा के उपयोग से मालिकाना संबंध प्रतीत होता है तब उस पोसेसिव केस के रूप में होना बताया जाता है। For example, this is Ram Ram's car. इस वाक्य में कार पर राम का मालिकाना संबंध प्रतीत होता है, इसलिए राम्स का रूप पोसेसिव केस है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe जरूर करें। Thank you for watching.